स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे paper pattern Jammu university का, जो हमारा एन ई पी ट्वेंटी ट्वेंटी के सिलेबस के अकॉर्डिंग जो हमारा semester first जो है B S C semester first या B A semester first. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो जिनका Multidisciplinary chemistry है उसका जो paper pattern है वो क्या है, कितने मार्क्स का है, कितने आवर्स, कितने टाइम का paper होगा, ठीक है, और paper जो है किस यूनिट से कितना होगा, ये हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पे जो है आपका जो कोर्स, अ, न, अ, जो है वो Multidisciplinary कोर्स जो है इसका कोड जो है U M D C H T one zero three है और कोर्स टाइटल जो है वो है chemistry in everyday life. Jin students का जो B.A. के स्टूडेंट्स हैं जिनका Multidisciplinary जिन्होंने chemistry रखा हुआ है, ये जो आपका जो है ये टोटल 75 मार्क्स का paper होगा, 3 क्रेडिट्स का है, तो टोटल मार्क्स जो हैं इसके 75 होंगे। 3 क्रेडिट paper है, ये 3 क्रेडिट कोर्स है। जो आपका major है या फिर माइनर है वो 4 क्रेडिट का है, ठीक है, वो 100 मार्क्स का है टोटल। ये जो है ये 75 मार्क्स का है। 75 मार्क्स में से जो मिड semester असेसमेंट है वो 15 मार्क्स का होगा जो आपके कॉलेज लेवल पे होगा, और जो आपका एंड semester एग्जामिनेशन है वो 60 मार्क्स का है, ठीक है। तो ये जो आपका एंड semester एग्जामिनेशन होगा ये डिवाइड किया हुआ है दो सेक्शंस में। सेक्शन ए जो है जिसमें आपके पास 4 क्वेश्चंस होंगे और चारों क्वेश्चन जो हैं वो आपके 4 यूनिट में से होंगे। जैसे Multidisciplinary में आपका जो chemistry है इसमें 4 यूनिट्स हैं, कीमोथेरापी है, फूड एडिटिव्स है, biomolecule first and biomolecule second. तो चारों यूनिट्स में से क्या होगा, एक एक क्वेश्चन हर एक यूनिट में से होगा और ये शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। तो एक क्वेश्चन जो है वो 3 मार्क्स का होगा। तो 4 क्वेश्चन हैं, एक क्वेश्चन जो है वो 3 मार्क्स का होगा। तो सेक्शन ए आपकी होगी 12 मार्क्स की। कितने की होगी? 12 मार्क्स की आपकी सेक्शन ए होगी, ठीक है। तो हर एक यूनिट को ये कवर करेगा, हर सिलेबस में से हर एक यूनिट में से, पहले यूनिट में से एक क्वेश्चन होगा, दूसरे यूनिट से होगा, फिर तीसरे यूनिट से भी एक क्वेश्चन होगा और चौथे यूनिट से भी एक क्वेश्चन होगा। मीन्स आपको 4 के 4 क्वेश्चन जो है यहाँ पे कंपलसरी हैं, जो है पूरी सेक्शन जो है पूरे क्वेश्चन जो है कंपलसरी हैं, कोई भी आपके पास आपने कोई भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, आपने सारे क्वेश्चन इसमें से अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है। फिर है सेक्शन बी। सेक्शन बी जो है इसमें, इसमें आपके पास 8 क्वेश्चंस आएंगे। कितने क्वेश्चंस आएंगे? 8। लेकिन 8 में से आपके पास जो है चॉइस है, आपने सिर्फ 4 क्वेश्चंस करने हैं। आपने सिर्फ क्या करने हैं? 4 क्वेश्चंस करने हैं। हर एक यूनिट में से 4 क्वेश्चंस होंगे। चारों यूनिट के में एक यूनिट जो है यूनिट फर्स्ट से 2 क्वेश्चंस होंगे, कीमोथेरापी से 2 क्वेश्चंस होंगे, फूड एडिटिव्स जो है वाला चैप्टर है उसमें से दो क्वेश्चंस होंगे। बायोमोलिक्यूल वाले जो दोनों नेक्स्ट चैप्टर उनमें से भी तीसरे में से भी दो और चौथे में से भी दो क्वेश्चंस होंगे। तो आपने हर यूनिट में से क्या करना है, सिर्फ एक ही करना है। हर यूनिट में से एक ही क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। तो आपने टोटल क्वेश्चंस कितने अटेम्प्ट करने हैं, चार क्वेश्चंस। और ये लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है ना, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन। एक क्वेश्चन जो है वो ट्वेल्व मार्क्स का है, एक क्वेश्चन जो है वो ट्वेल्व मार्क्स का है। और ये जो सेक्शन बी है ये आपकी फोर्टी एट मार्क्स की होगी। कितने की होगी ये? फोर्टी एट मार्क्स आपको यहाँ से लेने हैं। तो टोटल आपका जो paper है एंड सेमेस्टर एग्जामिनेशन वो सिक्सटी मार्क्स का है। सेक्शन ए जो है वो ट्वेल्व मार्क्स है और सेक्शन बी जो है वो फोर्टी एट मार्क्स है। ये था students chemistry in everyday life, जिनका Multidisciplinary Course है semester 1st में एनईपी 2020 के सिलेबस में। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको बाकी जो सब्जेक्ट्स हैं, बॉटनी है, ज़ूलॉजी है या फिर आर्ट्स के ह्यूमैनिटीज़ के जो सब्जेक्ट्स हैं उसका paper पैटर्न भी अगर आप समझना चाहते हैं किस तरह से paper आएगा, हर एक सब्जेक्ट का अलग पैटर्न है, ठीक है। अगर आप समझना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि मैं उस पर भी वीडियोस बनाऊं, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप रिक्वेस्ट डालें, मैं नेक्स्ट वीडियोस जो आप बताएंगे जिन सब्जेक्ट पे मैं उस पर वो बनाऊंगा।